फ्रेंड्स आज हम बनाने जारे हैं बहुत ही इंट्रेस्टिंग रस्पी रस्ट कश्टर्ड केक यह बहुत ही खाने में डिलिश्यश लगता है और बन भी जाता है बहुत ही कम टाइम में अगर आपके घर आने वाले हैं गेस्ट और आपके पास कोई स्वेट नहीं है तो आपको जौट पड़ेगी किसी मैदे की बटर की कंडेंस मिल्की और ना ही ओवन की और ना कडाही कुपकर किसी जीर की जौट नहीं यह हम पनाएंगे बिना बेकिंग की और यह बहुत जादा डिलिश्यश बनेगा तो चलिए बनाना शुरू करते हैं इसके लिए लिया है म एक कप पानी में उसे डिजॉल्व करके गैस पे तपता पकाएं जब तक कि वो थोड़ी चिप चिपी ना हो जाए और हम मैंने इसे डाल दिया है एक पैन में और इसमें डालोंगी आधा कप से थोड़ा सा कम पानी और इसे हम मिक्स कर लेंगे जिसे पानी और चाशनी आप हमाई चाशनी आप पक चुकी है तो मैंने अब कर दूँगी गैस को बन और इसे हम ठंडा होने के लिए रख देंगे और अब हम एक पैन में ले लेंगे आधा लेटर फुल क्रीम मिल्क मैंने या पर यूच किया है अगर आप कप से ना पे तो ये धाई कप होता है तो मैंन में ले दिया है आधा कप मिल्क जिसे मैं एक बाल में डाल दूँगी इस पूरे रेस्मी में आपको तीन कप मिल्क की जोड़ पड़ेगी इसे इतने कम मिल्क में आप बना पाएंगे बहुत ही डिलिश्यस टीचर्ट तो मैं इसमें डालूँगी अब तीन चमश कश्टर प यहां पर यह भी अच्छे से बॉल हो चुका है तो मैं इसमें डालूँगी चार चमश चीनी इतने चीनी सफीशेंट है इस तैस्पी के लिए अगर आपको ज्यादा मीठा पसंदे तो आप एक या डिर चमश और पढ़ा दे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे चीनी हमारी यह कोई लंप्स ना बने तो है यहां पर हमें इसे कंटिनियोस चलाते रहना है और इसे यहां पर जो फ्लेम है उसे हम मेडियम कर देंगे और इसे हम तीन से चामियों के लिए पकाएंगे जिससे कि जो हमारा कश्टड है वह अच्छे से पप जाए अब मैं इसमें डाल दियू या कोई एशेंस आपके पास है तो आप उस एशेंस को भी इसमें यूज कर सकते हैं और इसे हम बिल्कुल मेडियम फ्लेम पर थोई दिर के लिए पकाएंगे जब तक कि जो हमारे कश्टड है वह गार ही ना हो जाए हम गैस की फ्लेम को आफ कर देंगे और इसको भी हम दालें सीन लेगे दालना दूम लें कर देंगे में वह सत लोग कर सटाथिररं अबर देन पर चैसली है वह घ्या वह एकर करके अपने रह देंगे 20 अच्छ से हमें इसे से घ्घार में मेरे घखना कि आपने लकुँआ इसके दानें चाहिए उनक जब एको चैस्ट डाला जो तो आप यहां पी fruit का भी यूज कर सकते हैं अब हम फिर से इसके ऊपर हम रस्ती layering करेंगे तो एकीट क्रस्प को हम इसके ऊपर फिर से हम सेट कर देंगे जो भी खाली जगह भी बची हुए है उसमें हम टुकोले डालके सेट कर देंगे और फिर से हम इसके उपर चाशनी डालेंगे हमें चाशनी को बहुत ज्यादा भी ने डालना है बस इतना डाले कि जो रस्क है उस चाशनी को एक्जॉर्ब करता है तो हमें एक्स्रान ही डालना है और फिर से हम इसके उपर कश्टट के लेयरिंग कर देंगे यह दिजर्स खाने में बहुत ज्यादा दिलिशेश लगता है और फिर से हम इस पे डाल देंगे ड्राइफुर्स, काजू, बदाम, पिस्ता, नर्ट्स जो भी आप डालना चाहते हैं आप डाल सकते हैं इसके उपर मैं लगा दूनी चीरी में में पास था तो मैंने आप के लिए फ्रीजर मिं रख देंगे जिसे अच्छे तरसे स्वेकर भी तुछेट हो जाएगा दो-ती घंट के ही हैं और मैंने इसे विजर से निकाल लिया है हमारा कस्टड केक बोगत अच्छे हैं सिसे स्ट हो गया है तो अभ में इसे कट कर लेंगे यह बहुत इसलिंग कर है और इसे हम सर्फ कर लेंगे तो फ्रेंड्स आपको हमारी डिलिशिस केक की रैस्पी कैसे लगी अगर आपको हमारी रैस्पी पसंद आई हो तो प्लीज हमारे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले और बैल आइकन को भी प्रेस करना ना भूले ताकि हमा